Hi friends, welcome back to our channel Sony's Kitchen Highlights. दोस्तों, आपकी अपनी Sony's Kitchen Highlights channel कल होली के दिन मोनेटाइज हो गई है यूट्यूब की क्राइटेरिया को पूरा करके। दोस्तों, ये हो पाया है सिर्फ और सिर्फ आप सबके प्यार और सपोर्ट की वजह से, इसीलिए आप सबको दिल से धन्यवाद। Thank you word एक बहुत ही छोटा वर्ड होगा क्योंकि एक यूट्यूबर ही समझ सकता है चैनल को आज के डेट में मोनेटाइज करवाना कितनी बड़ी बात है। दोस्तों, जबकि मेरी एक Main Channel भी है जहां पर एक डेढ़ लाख की बड़ी सी परिवार है, मैंने वहां पर कभी ये नहीं बताया कि मेरे सेकंड चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं चाहती थी मेरे जो भी फैमिली मेम्बर मेरे साथ जुड़े, यानी कि जो सब्सक्राइबर्स है मैं फैमिली ही मानती हूँ, तो मेरे साथ जुड़े तो मेरी रेसिपी को पसंद करके, मेरी टैलेंट को पसंद करके ही आए। तो आज हमारी चैनल मोनेटाइज हो गई है, तो आप सबके लिए एक ऐसी केक की रेसिपी लाई हूँ जो न्यू क्रिएटर्स को हेल्पफुल होगा। न्यू क्रिएटर्स अगर चाहे तो घर पर एक केक बना करके सेलिब्रेट कर सकते हैं जब उनकी चैनल मोनेटाइज हो जाएगी। होप करती हूँ मैं कि आपकी चैनल भी जल्दी जल्दी मोनेटाइज हो जाए। तो चलिए एक ऐसी केक बनाते हैं जिसके लिए आपको Oven, एग, नोजल, Tools ऐसी कोई भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, फॉन्डेंट वगैरह की ज़रूरत नहीं है। सिंपल इंग्रेडिएंट जो आप सबके घर पर होती है उसी से बनाएंगे और थीम होगी यूट्यूब पे 1k subscribers complete वाली celebration cake. वो 1k भी हो सकता है, 100k भी हो सकता है, 1 मिलियन भी हो सकता है। मैं भी होप करती हूँ हमारी ये चैनल भी जल्दी से 100k और 1 मिलियन तक पहुँचेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी रेसिपी।
दोस्तों, केक बनाने के लिए जो सबसे पहली इंग्रेडिएंट हमें चाहिए या मैं कहूँ जो पहली चीज़ चाहिए वो है केक टिन। केक टिन सबके घर में तो होगा नहीं, इसीलिए आप कोई भी स्टील या एल्यूमिनियम की कोई भी बर्तन ले ले, बस ध्यान रहे उस बर्तन का बेस फ्लैट होनी चाहिए। और जब आप बैटर भरेंगे उस बर्तन में आधा बैटर होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा बैटर भर देंगे बर्तन में तो केक फूल कर बाहर गिरेगा, या फिर बहुत कम बैटर होगा, बर्तन बड़ा होगा तो केक अच्छे से फूलेगा नहीं। अब आप लीजिए एक कोई भी नोटबुक जिसका जो पेपर है बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए, इसमें कोई लाइंस ना हो। इसमें से एक पेपर फाड़ कर ले लीजिए। इसकी क्या ज़रूरत है वो आगे बताऊंगी। अब हम केक टिन में थोड़ी सी तेल या फिर मेल्टेड बटर डालेंगे। तेल अगर आप लेते हैं कोई भी हार्श फ्लेवर वाली तेल ना ले, जैसे कि सरसों का तेल, मूंगफली का तेल ना ले। अब जो हमने पेपर निकाल कर लिया था नोटबुक में से, उसे मैंने इस बर्तन के साइज़ काट कर रख लिया है। अब जो तेल हमने लगाया था उसी से इस पेपर को हम ग्रीस कर लेंगे और घर पर ही हमारा बटर पेपर तैयार हो गया है। केक टिन में बटर पेपर आप अगर लगा देंगे तो आपका केक अच्छा मॉइस्ट बनेगा। और मैं साइड में भी बटर पेपर दे रही हूँ, यह ऑप्शनल है। साइड में बटर पेपर लगाने से आपका जो केक है वो पकने के बाद बाहर जो साइड है वो क्रिस्पी नहीं होगा, बिल्कुल मॉइस्ट और सॉफ्ट केक बनकर तैयार होगा। दोस्तों, केक टिन तो तैयार हो चुका है। चलिए अब इसे बेक कैसे करेंगे वो बता देती हूँ।
मैंने सिंपली एक तवा लिया है, कोई भी पुरानी तवा ले लीजिए और इस तरीके की एक वायर स्टैंड दस बीस रुपये में मार्केट में मिल जाती है, ये रख लीजिए। ये ना हो तो कोई भी प्लेट को उल्टा करके रख दीजिए, फ्लेम को ऑन करके इस तवे को गर्म होने देते हैं और तब तक चलिए फटाफट हम बैटर बना लेते हैं। बैटर बनाने के लिए मैं ले रही हूँ ओरियो बिस्किट। इससे केक बनाना बहुत आसान हो जाएगा। मैदा, condensed milk, essence, baking powder, baking soda, ये सब कहाँ ढूँढने जाएँगे। सिंपली ओरियो बिस्किट ले लीजिए, ये 120 ग्राम्स की एक पैकेट है और इस एक ओरियो बिस्किट के पैकेट में हमें मिलते हैं तेरह बिस्किट्स, यानी कि थर्टीन बिस्किट्स, और हमें छब्बीस बिस्किट्स चाहिए, जस्ट इसका डबल। तो मैं एक और ओरियो बिस्किट के पैकेट को खोल लेती हूँ और ये भी 120 ग्राम्स की ही पैकेट है। ये देखिए, आप चाहे तो फैमिली पैक भी ले सकते हैं, उसमें से आपको 26 बिस्किट्स लेने हैं। अब जो ये बिस्किट्स है इसकी क्रीम को निकाल करके हमें अलग करना है। क्रीम भी हम यूज़ करेंगे, वो कैसे यूज़ करेंगे आगे आप वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम क्या करते हैं ना, क्रीम को निकाल कर फटाफट से एक प्लेट में रखते जाएंगे। और यहाँ पर आपको चॉकलेट क्रीम वाली ओरियो बिस्किट नहीं लेनी है, आपको यही वेनिला क्रीम वाली जो ओरिजिनल ओरियो बिस्किट के नाम से आता है वही लेना है, जिसका क्रीम इस तरीके से वाइट हो। अब क्रीम को निकाल लेने के बाद इसे हम साइड में रख देते हैं क्रीम को अभी के लिए। और जो हमारा बिस्किट्स है उसे हम तोड़ करके पहले ले लेंगे। बिस्किट्स को तोड़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम इसको ग्राइंड करेंगे, तोड़ लेंगे तो ये इजीली फाइनली पाउडर हो जाएगा। तो मैं छोटी मिक्सचर जार ले रही हूँ, तो मैं दो बार में इसे ग्राइंड करूँगी और इस तरीके से फाइन पाउडर बना लेंगे। अब इसे एक बोल में ले लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। दोस्तों, इस तरीके की मेज़रमेंट वाली स्पून अगर आपके पास नहीं है तो देखिए घर पर जो स्टील के चम्मच होती है खाने वाली, उसमें भी दो साइज़ की आती है, एक छोटी एक बड़ी। जो छोटी वाली है उसे वन टीस्पून के हिसाब से यूज़ करें और जो बड़ी वाली है उसे वन टेबल स्पून के हिसाब से यूज़ करें। अब इसमें दूध हम हिसाब से डालेंगे जितनी ज़रूरत होगी। ठंडा या गर्म दूध ना ले, रूम टेम्परेचर वाली ही दूध ले। और एक बड़ा चम्मच मेल्टेड बटर मैं डाल रही हूँ, जैसे कि मैंने बताया है। मेल्टेड बटर के जगह आप तेल भी ले सकते हैं, लेकिन तेल सरसों का या मूंगफली का नहीं होना चाहिए। रिफाइंड ऑयल या फिर ऐसी कोई भी ऑयल जिसमें कोई हार्श फ्लेवर ना हो। अब अच्छे से मिक्स करके बैटर इस तरीके से रेडी कर लेंगे। अब केक को फुलाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ इनो फ्रूट सॉल्ट। मैं इसमें से एक छोटी चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट डाल रही हूँ। जो छोटी वाली इनो फ्रूट सॉल्ट की सैशे आती है उसे आप यूज़ कर ले, एक पैकेट जो कुछ आठ रुपए की आती है।
इन केस आपको इनो फ्रूट सॉल्ट यूज़ ना करनी हो तो आप आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। इनो को एक्टिवेट करने के लिए थोड़े से दूध डालेंगे। इनो देखिए एक्टिवेट हो गई है। अब बड़े बड़े बबल्स इसमें दिख रहे हैं तो अच्छे से हम बैटर को मिक्स करेंगे, जैसे कि जो बड़े बबल्स है वो ख़त्म हो जाए और बैटर में इनो प्रॉपरली मिक्स हो जाए। अब देखिए बैटर हमारा रेडी हो चुका है। बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए, पोरिंग वाली, बहुत पतला बहुत मोटा ना करे। अब हमारा केक टिन ऑलरेडी रेडी है तो केक टिन में हम बैटर को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। दोस्तों पहले केक बनाने के लिए ना केक टिन को रेडी करना होता है और साइड में आपको तवा या फिर कढ़ाई जिसमें आप केक को बेक करेंगे उसे गर्म करने के लिए रख दे और फिर बैटर बनाएं। जब आप बैटर रेडी कर लेंगे ना तब तुरंत केक टिन में ट्रांसफ़र करके केक टिन को टैप टैप करके एयर बबल्स को निकाल ले और तुरंत ही इसे बेक होने के लिए रख दे। इससे केक बढ़िया फूलती है। अब हमारा तवा गरम है, फ्लेम को मैंने लो पे रखा है। तवे के ऊपर मैंने रख दिया है केक टिन, इसे चलिए ढक देते हैं। एक भगोना से मैं इसे ढक रही हूँ और इसके ऊपर कुछ भी भारी सी चीज़ रख दे, जैसे कि मेरे पास ये अभी मुझे फ़िलहाल तीन ग्लास मिले जो कि बहुत भारी ग्लास है, तो मैंने ये तीनों ही ग्लास इसके ऊपर रख दिए हैं। लगभग 20 मिनट लग जाएंगे इस केक को बेक होने के लिए। तवे पे केक जल्दी बेक होता है दोस्तों। चलिए केक को बेक होने देते हैं। अब 20 मिनट के बाद चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए दोस्तों केक बेक हो चुकी है। टूथपिक डालकर इस तरीके से चेक करें, टूथपिक क्लीन आ रही है, यानी कि केक तैयार है। केक को निकाल कर रूम टेम्परेचर में ही इसे ठंडा होने दें। और केक जब तक ठंडा हो रहा है, देखिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप व्हिपिंग क्रीम जो कि ट्रोपोलाइट कंपनी की है। आपको अगर व्हिपिंग क्रीम के बगैर और कोई ऑप्शन चाहिए केक बनाने के लिए तो मुझे कमेंट करें, मैं जल्दी ही शेयर करूँगी। अब मैं इलेक्ट्रिक बीटर से इसे बीट कर रही हूँ। आप हैंड विस्कर से भी इसे व्हिप कर सकते हैं, उसमें थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा लेकिन काम हो जाएगा। इससे काम थोड़ी सी जल्दी हो जाती है। आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो हैंड विस्कर से आप व्हिप कर लीजिए। ध्यान दें जब आप क्रीम को व्हिप कर लेंगे, क्रीम में इस तरीके से स्टिप पिक्स आनी चाहिए, बिल्कुल नुकीली, तब आपका क्रीम रेडी है केक में लगाने के लिए। अब केक को हम अनमोल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से बटर पेपर लगाने से ना केक को अनमोल्ड करना भी आसान होता है, केक बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट भी बनता है। चलिए अब इस केक को हम लेयर्स में कट करेंगे। तो जितनी मोटी हमें लेयर रखनी है उस हिसाब से एक चाकू के मदद से कट्स लगा लेंगे और फिर जहाँ पर हमने कट लगाई है वहाँ पर थ्रेड को फंसा करके दोनों तरफ से धागे को खींचकर घुमाकर लेकर आएंगे और एक हाथ से दोनों ही तरफ के धागे को पकड़ेंगे, दूसरे हाथ केक के ऊपर रखकर खींच लेंगे तो परफेक्ट लेयर कट हो जाएगी। देखिए इसी तरीके से केक के तीनों ही लेयर्स को निकाल लेंगे और केक थोड़ा सा भी डोम शेप हो गया हो तो ऊपर से भी हल्का सा निकाल ले कट करके।
अब हमें चाहिए एक केक बेस बोर्ड। ये बेस बोर्ड ना हो तो कोई भी थाली को उल्टा करके आप रख सकते हैं। इसे अगर घर पर बनानी हो तो कमेंट में लिखें, मैं जल्द ही शेयर करूँगी। तो इस बेस बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा पहले क्रीम लगाएंगे ताकि केक फिसले ना। केक के फर्स्ट लेयर रखेंगे और यहाँ पर मैंने आधा कप पानी में दो चम्मच हार्शे चॉकलेट सिरप को मिक्स करके लिया है। इसके जगह आप आधा कप पानी में दो चम्मच पीसी हुई चीनी डालकर शुगर सिरप बना करके भी ले सकते हैं केक को मॉइस्ट करने के लिए। केक को मॉइस्ट करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, इससे केक में जो ड्राई फील नहीं होता है और बहुत ही टेस्टी लगती है केक। तो केक एक लेयर, फिर क्रीम की एक लेयर, फिर केक की एक लेयर, ऐसा हम थर्ड लेयर तक करेंगे और हर एक लेयर को हमें चॉकलेट सिरप या शुगर सिरप से सोक करना है। दोस्तों मैंने पाइपिंग बैग में क्रीम को भर कर लिया है। आपके पास अगर पाइपिंग बैग नहीं है तो आप दूध की थैली को अच्छे से धोकर पोंछ कर सुखा लीजिए, फिर उसमें क्रीम भर के भी आप ले सकते हैं। और यहाँ पर पैलेट नाइफ़ के जगह मैं चाकू का इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि पैलेट नाइफ़ जिसके पास में ना हो तो वो डिमोटिवेट ना हो, वो भी बना सके। अब हमारी देखिए टॉप लेयर में क्रीम लग चुकी है। पूरी केक को हम पहले थोड़ी सी क्रीम लगाकर क्रम कोट करेंगे। अब मैं पहले चाकू से जो क्रीम हमने केक के ऊपर लगाई है इससे पहले स्प्रेड कर लूँगी। पहले क्रम कोटिंग कर लेने से ना दोस्तों क्या होता है ना, जो केक की क्रम्ब जो हो क्रीम में लग जाती है उसके वजह से केक की लुक ख़राब ना हो, इसलिए पहले हम क्रम कोटिंग करते हैं, फिर दूसरी लेयर क्रीम की लगा करके केक को फिनिशिंग लुक देते हैं। इससे केक बिल्कुल मार्केट जैसी दिखती है। अब देखिए इस तरीके से डेबिट और क्रेडिट कार्ड घर पर एक्सपायर्ड वाली पड़ी हो तो इसे यूज़ करें। केक को अच्छी फिनिशिंग लुक देने में ये बहुत अच्छा काम आता है। अब मैं जो केक बोर्ड है इसे भी वाइट कलर का करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे इसके ऊपर कुछ लिखना है, तो मैं थोड़ी सी क्रीम इसके ऊपर भी लगाकर प्लेन कर रही हूँ। अब इस केक को थोड़ी देर हम फ्रिज में रख देंगे और अब हम ले लेंगे हमारा ओरियो क्रीम। इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच कॉर्नस्टार्च या फिर कॉर्नफ्लावर। डरिएगा नहीं दोस्तों, कॉर्नस्टार्च डालने से ओरियो क्रीम का टेस्ट ख़राब नहीं होगा। एक्चुअली ये जो ओरियो क्रीम है बटर और शुगर से बनी हुई होती है, तो ये बहुत ज़्यादा चिपचिपी होगी, इसलिए थोड़ी सी कॉर्नस्टार्च डालेंगे तो ये हाथ में नहीं चिपकेगी। बिल्कुल इसे स्मूथ कर लेने के बाद ये एक फॉन्डेंट जैसा रेडी हो गया है। इसमें से आधा हम अलग रखेंगे क्योंकि थोड़ा सा हमें वाइट कलर का भी चाहिए, और आधा जो हमारा बचा हुआ है इसमें हम एक बूंद रेड जेल फूड कलर डाल देंगे जो कि केक में हमारा यूज़ होता है। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
पहले चम्मच से कर ले, फिर हाथ से अच्छे से मसलते हुए इसे भी एक फॉन्डेंट जैसा रेडी कर ले। तो जुगाड़ू तरीके से हमने दो कलर की फॉन्डेंट रेडी कर ली है। चलिए अब एक प्लास्टिक ले लीजिए, कोई भी फॉन्डेंट को रखिए, फिर ऊपर से एक और प्लास्टिक से ढक दीजिए। ये लेने का मकसद ये है कि ये चिपके ना। अब बेलन से इसे बेलना है, बहुत ही हल्के हाथ से बेले और बहुत पतला ना करे, मोटा ही रहेगा ये, थोड़ा सा पतला रहेगा तो टूट जाएगी। तो देखिए बहुत ही हल्के हाथ से बेलनी है, मैं बार-बार इसीलिए बता रही हूँ, आप अगर एकदम से तेज़-तेज़ बेलने लगेंगे तो ये टूट सकता है। तो हल्का सा बेलने के बाद अब हम क्या करेंगे ना, प्लास्टिक को हटा देंगे। अब एक चाकू की मदद से चारों तरफ से इस तरीके से हम कट करेंगे, एक ट्रायंगल शेप देंगे, ट्रायंगल नहीं सॉरी रेक्टेंगल। देखिए अब जो साइड है, साइड वाला जो बचा हुआ पार्ट है उसे हम हटा लेंगे और मुझे ये चारों कॉर्नर को ऐसे शार्प नहीं रखना है, हल्का सा मुझे इसको मतलब कैसे राउंड वाला शेप देना है साइड में से। तो मैं एक नोज़ल यूज़ कर रही हूँ, आप चाकू से भी कर सकते हैं वैसे। तो जब मैं केक में इसे लगाऊंगी आपको समझ में आ जाएगा मैं इसको इस शेप में क्यों बना रही हूँ, ठीक है। तो अच्छी सी फिनिशिंग लुक दे करके जो साइड में बचा हुआ फॉन्डेंट है उसे हटा लेंगे और फिर इसे रख देंगे फ्रिज में थोड़ी देर के लिए ताकि थोड़ा सा सेट हो जाए। ये देखिए ऐसे आपको भी बना लेना है। चलिए अब इसी तरीके से मैंने छोटा वाला और एक बना लिया है रेड का, और जो वाइट वाला फॉन्डेंट हमने रेडी किया था उसे बेल करके मैंने स्प्रेड कर लिया है। इसमें से एक छोटा सा ट्रायंगल मैं निकाल रही हूँ, इस बार मैंने सही बोला ट्रायंगल। तो अब इस ट्रायंगल को हम ये रेड वाला जो हमने बनाया था ना रेक्टेंगल का, इसके ऊपर रखेंगे। जो पहले हमने रेक्टेंगल वाला बनाया था उसे मैंने फ्रिज में रखा हुआ है, ये दूसरी वाली है, तो इसे भी चलिए फ्रिज में रख देते हैं। और मैंने केक को बाहर निकाल लिया है। अब केक के ऊपर सबसे पहले हम प्लेस करेंगे जो फर्स्ट हमने रेक्टेंगल शेप की रेड कलर की बनाई थी ना फॉन्डेंट के साथ, वो वाला पीस। और साइड में मैंने यू लिखा है, टूथपिक से पहले लिख दिया है ताकि मुझे लिखते हुए कोई प्रॉब्लम ना आए। दूसरी चीज़ दोस्तों, इस पाइपिंग बैग में मैंने जो भर कर लिया है ये चॉकलेट गनाश नहीं है, ना ही ये चॉ-, मेल्टेड चॉकलेट है। मैंने क्या किया है ना, जो हमने व्हिपिंग क्रीम केक में यूज़ की है ना, साइड में रखे रखे वो थोड़ी सी मेल्ट हो गई थी, उसी में मैंने थोड़े से डार्क ब्राउन फूड कलर और थोड़ी सी येलो फूड कलर दोनों को मिक्स किया तो एक ब्रा-, डार्क कलर का ब्लैक शेड जैसा कुछ रेडी हुआ है ये क्रीम। तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। चॉकलेट गनाश मैं यूज़ कर सकती थी बट सबके पास चॉकलेट कंपाउंड नहीं होगा, इसलिए मैंने चॉकलेट गनाश नहीं बनाई है।
आप ये लिखने के लिए व्हिपिंग क्रीम अगर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप ओरियो बिस्किट को ही थोड़ी सी दूध डालकर ग्राइंडर में डालकर अच्छे से पीस लीजिए, बिल्कुल स्मूथ जैसे हमने बैटर बनाई है उसी से आप लिख सकते हैं। बहुत पतला ना करें, नहीं तो स्प्रेड हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर यू लिख दिया। अब मैं वाइट कलर से इसके ऊपर ट्यूब लिखूँगी, यानी कि मुझे यूट्यूब लिखना है। तो देखिए मैंने यूट्यूब लिख दिया है। अब हम लिखेंगे यहाँ पर वन के। तो पहले आप टूथपिक से मार्क कर लीजिए जहाँ पर आपको लिखना है, क्योंकि ये हमारा रोज़ का काम नहीं है तो हो सकता है थोड़ी बहुत इधर उधर हो जाए, तो इसीलिए पहले मार्क कर लीजिए तो लिखने में आसानी होगी। अगर आप आपका सब्सक्राइबर्स वन के है तो वन के लिखिए, वन हंड्रेड के के लिए आप ये केक को बना रहे हैं तो वन हंड्रेड के लिखिए, वन मिलियन के लिए बना रहे हैं तो वन मिलियन लिखिए। तो अभी तक अगर वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो पसंद आ रही है, आपको केक की रेसिपी अच्छी लग रही है, तो किस बात की देरी दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जाकर हम भी वन हंड्रेड के वाली सेलिब्रेशन कर सके। सपना बहुत बड़ा देख रही हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है आप सबके ऊपर। चलिए मैंने यहाँ पर वन के लिख लिया, तो नीचे सब्सक्राइबर्स भी लिख दूँगी और पूरा नहीं दिखा रही हूँ, नहीं तो आप सब बोर हो जाओगे कि बहुत लंबी वीडियो हो गई है, फिर आप लोग नहीं देखोगे। तो यहाँ पर देखिए मैं एक लाइक वाला सिंबल दे रही हूँ। तो पहले मैंने ब्लैक कलर से लिख दिया, फिर इसके ऊपर मैं वाइट फिल कर रही हूँ और थोड़े से जो रेड वाला फॉन्डेंट मेरे पास हल्की सी बची हुई थी तो उससे मैंने कुछ इस तरीके से आ, हाथ वाला ये किया रिस्ट। तो अब हम लिखेंगे कांग्रेट्स। मेरी भी ना, मैं जब लिखती हूँ ना कुछ ऐसा स्पेशल कुछ लिखना होता है ना, तब मेरी भी हैंड शेक होता है और ये जेनेटिक है, मेरे पापा का भी होता है, भाई का भी होता है और मेरा भी होता है। एनीवेज, तो अब हमारा जो दूसरी वाली बटन थी ना यूट्यूब की, वो हम साइड में लगा देंगे और यहाँ पर मैं लिखूँगी thank you. और ये thank you आप सबके लिए है और यूट्यूब को भी, क्योंकि यूट्यूब इतना बड़ा प्लेटफॉर्म नहीं देता तो हम ये सब कभी कर ही नहीं पाते और आप सब सब्सक्राइब नहीं करते तो ये सेलिब्रेशन कभी होता ही नहीं। तो आप सबको दिल से thank you. अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और कर दिया है तो जैसे कि मैंने बताया है, thank you. अब मैंने नीचे लिख दिया है Sony's Kitchen Highlights जो बोर्ड के ऊपर है, और इस तरीके से मेरी केक जो है कंप्लीट हो जाती है। और सेलिब्रेशन के लिए मैं ऐसे कुछ ग्रैंड नहीं कर रही हूँ। कैमरा के उस पार आप लोग हैं, कैमरा के इस पार मैं और साइड में मेरे बच्चे हैं और हम सब मिलके इस केक को चलिए काटते हैं और आज के सेलिब्रेशन को इस तरीके से एंजॉय करते हैं। काश मैं ये केक आप सबको खिला पाती, बट होप है कि वो दिन ज़रूर आएगा, कभी हम सब मिलेंगे और इस तरीके से एक केक के साथ सेलिब्रेशन करेंगे।
तो आज इस केक को पहले काटते हैं। आपको ये रेसिपी पसंद आई है ना दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग इस वीडियो को देखकर मोटिवेट हो और अपने चैनल पर और भी ज़्यादा मेहनत करके इस दिन को वो भी सेलिब्रेट कर सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट में एक प्यारा सा फीडबैक देना बिल्कुल ना भूले। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए बाय बाय एंड टेक।